सुन मेरे शहजादे आप भी मुझसे ये कहेंगी मैंने सोचा नहीं था आप तो कहते हो मैं आपकी समझदार बेटी हूँ वो तो ठीक कह रही हो आप बहुत इंटेलिजेंट बहादर बेटी हैं मेरी प्यारी आयत अब सोने चलो बिटा बहुत रात हो गई है ओके मामा आप चलिए मैं आती हूँ चलो बिटा अब सोने की तयारी करिए मामा मेरी प्यारी मामा आपको पता है ना मेरे लिए पहले आप और पापा हैं मैं अपनी पढ़ाईव में डिस्ट्रिबेंस नहीं होने दूँगी पक्का प्रामिस मामा मेरी प्यारी बच्ची आपको क्या जरूरत है पैसो की अब हमें बताओ मामा आपको बता दूँ पापा को पता चलेगा तो वो बहुत गुसा करेंगे 110 परसें गुसा करेंगे उनको सारे खर्चे फजोल लगते हैं मामा मुझे जरूरत है Actually मामा मुझे मूबाईल लेना है मुझे मूबाईल की जरूरत है मेरे सारे फ्रेंड्स मूबाईल पे पढ़ लेते हैं मैं नहीं पढ़ पाती हूँ और class में सब बहुत अच्छे answer देते हैं मैं नहीं दे पाती हूँ सब बहुत अच्छा presentation बना के लाते हैं इस college में time भी waste नहीं होता सब लोग अपना class के बाद mobile पर पढ़ लेते हैं मामा अगर मैं ये बात पापा से कहूँगी तो वो कभी नहीं मानेंगे कहेंगे टाइम वेस करना हैं, बातें मिलानी हैं और कुछ नहीं ममा, प्लीज आप तो समझो, अच्छा चलो मैं सोचूंगी, तुम्हारे पापा से भी बात करोगी ममा आपको सोचनी की जरूरत नहीं है, मैं हूँ ना, आपी की बेटी हूँ ना ममा, ममा मेरी प्यारी ममा, मैंने अपना परफेक्ट एंटेवल बना लिया है, आपको फिकर करने की जरूरत नहीं है, मैंने वीक में थिरी डेज, सिर्फ थिरी डेज में टू आवर्स वर्क करूंगी ममा, और मेरी मांधिली इंकम फाइफ थाउसंड हो जाएगी, मैं आपको परशा नहीं करूंगी ममा, पक्का प्रामिस, देखो आयत, अगर रिजल्ट पे फर्क पढ़ा, तो मैं तुम्हारे पापा को नहीं समझा पाऊंगी, वो तुम्हें बोर्डिंग भेज देंगे, समझ में आया, मैं रोक नहीं पाऊंगी, समझो मेरी बात को, ये सब चीजे बेकार की होती हैं, बेटा पढ़ाई प्रिद्यान दो, पढ़ने का टाइम है, ममा, आप भी मुझे सपोर्ट नहीं करेंगी, ममा, प्लीज, ममा, मेरे सारे फ्रेंड्स अपने पैरेंट से जूट बोलते हैं, और वो ये काम करते हैं, मैं उन्हें समझाती हूँ, बहुत कि सच बोलना चाहिए, जूट नहीं बोलना चाहिए, जूट एक दिन सब के सामने आ जाता है, मैं उन्हें बहुत समझाती हूँ, ममा, अलापाग भी नराज हो जाते हैं, मैं ये भी बोलती हूँ, पर मैं आप से जूट नहीं बोली हूँ, मैं आप से, मैं आप से, क्या बो मेरी प्यारी बच्ची ठीक है मैं आपकी बात मान लेती हूं मगर आपको भी मेरी बात माननी होगी जी मामा मैं आपकी सब बात मानते हूं मैं तो आपकी प्यारी बच्ची हो ना बताएए आप जो कहेंगी मैं वो ही करूँगी मोबाईल मैं खरीद के दूँगी आपको आप मोबाईल यूज करिए ठीक है लेकिन आप मोबाईल सिर्फ सुबे के 8 बज़े से शाम के 5 बज़े तक अपने पास रखेंगी उसके बाद 5 बज़े से सुबे के 8 बज़े तक आपका मोबाईल स्विच आफ रहेगा तेंक यू मामा, तेंक यू, मेरी प्यारी मामा और ओनलाइन काम मामा, मैं ओनलाइन काम कर सकती हूँ ठीक है बिटा, सिर्फ वीक में दो दिन आप काम कर सकती हो, ठीक अब ठीक है, अब कोई टेंशन मत लो अब बिना टेंशन के खुश हो जओ और अपनी पढ़ाई करो, ठीके? ओ, ये, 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 यपी, थेंक यु मामा, थेंक यु, थेंक यु, मामा, मेरी प्यारी मामा, थेंक यु तो सुनिए ये इश्क नहीं आजा, बस इतना समझ लीजे मा को बनाना है पापा को दिखाना है यही है राइट चैस बेबी आहाँ